हेलो व्यूअर्स, मैं हूं Kaushal Sharma, आपका स्वागत है Kaushal Sharma के इस यूट्यूब चैनल पर। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लोन लेने वाले व्यक्ति की अगर मौत हो जाए तो क्या बैंक कर्ज माफ़ कर देता है। ज़्यादातर लोग अपने निजी काम के लिए अक्सर बैंक से लोन लेते हैं, चाहे वो बच्चों की पढ़ाई हो, बेटी की शादी हो या घर बनाना हो, ऐसे तमाम ज़रूरी काम के लिए हमें अक्सर लोन लेना पड़ता है। बैंक अलग-अलग ब्याज दरों पर personal loan, home loan, car loan, business loan और एजुकेशनल लोन उपलब्ध कराते हैं और हमें उस लोन को अवधि पूरा होने तक चुका देना होता है। लेकिन कई मामलों में किसी कारण से लोन लेने वाले व्यक्ति की अगर मौत हो जाती है, ऐसे में आपने कभी सोचा है कि उस कर्ज का क्या होता होगा? अगर नहीं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं। तो व्यूअर्स, इस वीडियो को पूरा देखिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का हो सकता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लें बेल आइकन के साथ। व्यूअर्स, कई लोग सोचते हैं कि कर्ज लेने वाले व्यक्ति की अगर असामयिक मौत हो जाए तो उसका कर्ज बैंक माफ कर देता है, तो ऐसा संभव है क्या? तो हम आपको बता दें कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। चाहे किसी की भी मौत हो जाए, बैंक अपना पैसा वसूल कर लेता है। दरअसल अगर किसी ने कर्ज लिया है और उसकी मौत हो गई है तो फिर उसके संपत्ति का उत्तराधिकारी उस लोन को चुकाएगा। अगर वो ऐसा नहीं करता है तो कानूनी तौर पर उस संपत्ति को बेचकर अपना पैसा वापस ले लेगा। अगर संपत्ति कर्ज से ज़्यादा का है तो बैंक इस स्थिति में नीलामी से मिले पैसे को कानूनी वारिस को वापस भी कर देता है। अब तो ज़्यादातर बैंक या लोन देने वाली कंपनियां लोन देने के साथ ही उस लोन का इंश्योरेंस भी करवाती हैं। हम जब बैंक से लोन लेते हैं तो ग्राहक को टर्म इंश्योरेंस के बारे में बताया जाता है। ये टर्म इंश्योरेंस लोन को सुरक्षित करने के लिए किया जाता है। अगर आप लोन लेते वक्त इंश्योरेंस भी लेते हैं तो इस स्थिति में कर्जदार की मृत्यु के बाद बैंक को बीमा कंपनी लोन चुकाती है। वहीं अगर इंश्योरेंस नहीं है तो बैंक कानूनी वारिस को दो ऑप्शन देता है, वह चाहे तो वन टाइम सेटलमेंट कर ले या फिर लोन को अपने नाम पर ट्रांसफ़र करा सकता है, जिसे बाद में वो चुका सके। अब व्यूअर्स, हम जान लेते हैं कि अगर गाड़ी के लिए लोन लिया है तो क्या होगा। तो व्यूअर्स, अगर आपने बैंक से गाड़ी लोन लिया है तो इस मामले में बैंक सबसे पहले गाड़ी को कब्जे में लेता है, उसकी नीलामी करता है। अगर नीलामी से पैसा वसूल हो जाता है तो तो ठीक है, लेकिन अगर पैसा वसूल नहीं होता है तो इस स्थिति में लोन की भरपाई के लिए वो मृतक की दूसरी संपत्ति जैसे कि घर है, ज़मीन है, इसको वो बेच सकता है। तो ये तो हुआ व्यूअर्स व्हीकल लोन के बारे में। अब हम जान लेते हैं Personal loan के बारे में कि अगर Personal loan लिया है तब क्या होगा।
तो व्यूअर्स, अगर आपने Personal loan लिया है तो इस स्थिति में बैंक आपको नॉमिनी तय करने को बोलता है। ऐसे में कर्जदार की मृत्यु के बाद वारिस को बकाया पैसा चुकाना पड़ता है। हालांकि Personal loan अक्सर इंश्योर्ड लोन होता है और ईएमआई की रकम के साथ ही ग्राहक इंश्योर्ड प्रीमियम भी भरते हैं। ऐसे में कर्जदार की मौत के बाद लोन की जो बची हुई राशि है वो बीमा कंपनी से वसूली जाती है। व्यूअर्स, अब हम जान लेते हैं कि बिजनेस लोन लेने पर क्या होता है। तो व्यूअर्स, Personal loan की तरह बिजनेस लोन में भी पहले से ही इंश्योरेंस करवाया जाता है ताकि बिजनेस डूबने पर या कर्जदार की मृत्यु होने पर कर्ज बीमा कंपनी से वसूला जा सके। अगर मान लिया जाए कि आपने इंश्योरेंस नहीं किया और बैंक ने आपके ट्रांजैक्शन को देखकर बस बिजनेस लोन दे दिया, तो इस स्थिति में पहले से ही आपके कर्ज की रकम के बराबर संपत्ति को गिरवी रखा जाता है ताकि उसे बाद में बेचकर कर्ज वसूला जा सके। तो व्यूअर्स, ये थी अलग-अलग तरह के लोन से संबंधित जानकारी। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और भी वीडियो आगे हम आपके लिए लाते रहेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें दूसरों के लिए, जिससे कि इसका नॉलेज दूसरों को मिले। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो नीचे दिए गए इस SUBSCRIBE बटन को प्रेस कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे जब भी हम नया वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगी। और वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न हो या कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।